Hi guys, welcome to Clinical Centric. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं piperacillin tazobactam injection के बारे में। ये एक वाइडली यूज्ड antibiotic कॉम्बिनेशन है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके यूज के बारे में, इसके contraindications के बारे में, इसके डोज और साइड इफेक्ट्स के बारे में। इसके अलावा अगर इस दवा को नहीं दे सकते उन मरीजों में क्या दे सकते हैं, तो यानी कि इसका alternative क्या हो सकता है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं क्या होता है piperacillin tazobactam. तो piperacillin tazobactam एक कॉम्बिनेशन antibiotic है जो कि बहुत वाइडली यूज की जाती है हॉस्पिटल्स में और मरीजों में bacterial infection को ठीक करने के लिए। तो piperacillin एक पेनिसिलिन ग्रुप की antibiotic है, जबकि tazobactam एक बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर है। और दोनों जब ये कॉम्बिनेशन में होते हैं तो बैक्टीरिया को अच्छे से किल कर पाते हैं और इनका दोनों कॉम्बिनेशन में होने के बाद इफेक्ट भी बढ़ जाता है, तो सेल वॉल वाले बैक्टीरिया को भी किल कर देते हैं। और अब आगे बात करते हैं piperacillin tazobactam के यूजेस के बारे में। तो इस मेडिकेशन को कॉमनली सीवियर स्किन infection में यूज किया जाता है। इसके अलावा इंट्रा एब्डोमिनल infection में यूज किया जाता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट infection जैसे कि निमोनिया, ऐसे infection में इसका यूज किया जाता है। इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक्ट infection में भी इसका यूज किया जाता है और सीवियर सेप्सिस वाली कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। इसके अलावा हॉस्पिटल्स में severeinfection को ठीक करने के लिए, स्पेशली आईसीयू में मरीजों को ठीक करने के लिए इसका यूज बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली किया जाता है। और अब आगे बात करें इसकी डोजेज के बारे में, तो piperacillin की डोजेज पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से और infection कौन सा ट्रीट किया जा रहा है उसके हिसाब से, इसके अलावा पेशेंट के वेट और पेशेंट की एज और किडनी फंक्शन के आधार पर अलग-अलग हो सकती है। लेकिन अगर टिपिकली एडल्ट डोज की बात करें तो इसके 3.37 ग्राम इसके नॉर्मल डोज है जो हर 6 घंटे में लगाई जाती है और इसे 4.5 ग्राम पर 6 आवर तक भी इंक्रीज किया जा सकता है। तो इस तरह इसकी डोज कैलकुलेट की जाती है। और बात करें पीडियाट्रिक डोजेज की, तो paediatric doses generally body weight और उनकी एज के ऊपर, इसके अलावा सीवियरिटी ऑफ infection के आधार पर डिसाइड की जाती है। तो डॉक्टर्स के द्वारा जो रिकमेंडेड डोज बताई जाए उसके हिसाब से ही इंडिया एडमिनिस्टर किया जाना चाहिए। इसके अलावा रीनल इम्पेयरमेंट वाले पेशेंट में जो किडनी डिसफंक्शन वाली बीमारियां हैं उनको ठीक करने के लिए किया जाता है, लेकिन उनमें डोज एडजस्टमेंट की जरूरत होती है, क्योंकि अक्यूमुलेशन ऑफ द drug की वजह से टॉक्सिसिटी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, इसीलिए डोज एडजस्टमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। और अब आगे बात करें इसके contraindications के बारे में, तो जैसे और दवाओं के साइड इफेक्ट होते हैं वैसे piperacillin tazobactam के भी होते हैं साइड इफेक्ट।
तो जिन लोगों को पेनिसिलिन या सेफेलोस्पोरिन या फिर बीटा लैक्टम antibiotic से एलर्जी है, उनमें इसका यूज़ नहीं किया जाए। इसके अलावा piperacillin tazobactam के किसी भी कंपोनेंट से अगर पेशेंट को एलर्जी है तो इसका यूज़ कॉन्ट्राइंडिकेट है। इसके अलावा कुछ लोगों में इसका यूज़ सावधानी से किया जाना चाहिए, जैसे रीनल इम्पेयरमेंट वाले मरीजों में इसका डोज एडजस्टमेंट की ज़रूरत होती है। इसके अलावा जिन लोगों में जीआई ब्लीडिंग यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिजीज की शिकायत होती है, जैसे कि कोलाइटिस जो बड़ी आंत का infection होता है उनमें इसका यूज़ सावधानी से करें। इसके अलावा जिन लोगों में ब्लीडिंग डिसऑर्डर की प्रॉब्लम होती है उनमें भी इसका यूज़ सावधानी से करें। और बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट भी हैं और सीरियस साइड इफेक्ट भी हैं। तो कॉमन साइड इफेक्ट जैसे कि नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया, रैशेज और ईचिंग। इसके अलावा पेन, रेडनेस और swelling at the injection site. इसके अलावा एलिवेटेड लिवर एंजाइम्स भी हो सकते हैं जो ब्लड टेस्ट में ही पता लगता है। और अगर सीरियस साइड इफेक्ट जिनकी अगर बात करें तो सीवियर एलर्जिक रिएक्शन जिसे हम एनाफाइलेक्सिस कहते हैं वो आपको दिख सकता है ऐसे मरीजों में। इसके अलावा क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिली एसोसिएटेड डायरिया भी हो सकता है ऐसे में साइड इफेक्ट के तौर पर। इसके अलावा थ्रोम्बोसाइटोपिनिया की कंडीशन भी देखने को मिल सकती है, यानी कि प्लेटलेट काउंट कम हो सकता है। और किडनी डिसफंक्शन भी एक सीरियस साइड इफेक्ट है इसका। तो अगर आपको कभी भी ऐसा सीवियर साइड इफेक्ट या अनयूजुअल साइड इफेक्ट देखने को मिले तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें और दवा को तुरंत बंद कर दें। और बात करें अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की, यानी कि इसके अल्टरनेटिव्स की, कौन से अल्टरनेटिव इस दवा की अनुपस्थिति में दिए जा सकते हैं। तो piperacillin tazobactam के कुछ alternative जैसे कि सिपेपाइम होता है। तो सिपेपाइम एक सिसेफालोस्पोरिन antibiotic है जो कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है। यह बिल्कुल इसके सिमिलर ही इफेक्ट करती है और सिमिलर infection को ठीक कर सकती है। इसके अलावा मेरोपेनम भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है, यानी कार्बापेनम antibiotics में आती है ये, जो कि सीवियर और रेसिस्टेंट infection को बिल्कुल अच्छे से ठीक कर सकती है। इसके अलावा सिप्रोफ्लोक्सासिन जो कि फ्लोरोक्विनोलोन ग्रुप की antibiotic है, जो कई तरह के वैरायटी के infection को ठीक कर देती है और रेसिस्टेंट infection को भी ठीक कर देती है। इसके अलावा मेट्रोनिडाजोल, मेट्रोनिडाजोल को अदर antibiotics के साथ कॉम्बिनेशन में देकर हम एनएरोबिक बैक्टीरिया को भी किल कर सकते हैं और रेसिस्टेंट में भी ये काम कर जाती है। रेसिस्टेंट का मतलब है कि कोई दूसरी antibiotics उस पर असर नहीं कर रही है तो ऐसी ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic दी जाती है जिससे वो किल हो सके बैक्टीरिया। तो इस पूरी वीडियो का सारांश ये निकलता है कि piperacillin tazobactam एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है जिसका proper use, proper side effect, proper risk और प्रॉपर अल्टरनेटिव्स के बारे में पूरी जानकारी होने के बाद ही इसे एडमिनिस्टर किया जाना चाहिए। और बिना डॉक्टर के सलाह के इस दवा का बिल्कुल भी यूज ना करें और इस दवा को अपने हिसाब से चेंज ना करें, अपने हिसाब से डोज कम ज़्यादा ना करें। यानी कि सीधी सी बात है, डॉक्टर से पूरी पूरी नॉलेज लें, डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन के बाद ही इस दवा का प्रॉपर यूज करें।
तो आशा करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो में काम की जानकारी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि सबको जानकारी मिले ऐसी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।